जैसा कि आप लोगों ने ऊपर थंबनेल में ही देख लिया कि आज का टॉपिक क्या है। हमारे किसी मित्र ने कमेंट करके पूछा था कि सर वारंट रिकॉल क्या होता है, तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि वारंट रिकॉल क्या होता है। दोस्तों, जब हम किसी व्यक्ति की बेल कराते हैं अर्थात जमानत कराते हैं, तो जो प्रार्थना पत्र होता है, जमानत प्रार्थना पत्र में हम लिखते हैं कि जमानत के उपरांत हम न्यायालय की कार्रवाई में मदद करेंगे और न्यायालय में समय से उपस्थित रहेंगे और न्यायालय की जो कार्रवाई होगी उसमें पूरा सहयोग करेंगे और न्यायालय के द्वारा जो नियत तिथियां होती हैं उन तिथियों पर हम समय से उपस्थित रहकर न्यायालय की कार्रवाई में मदद करते हैं। लेकिन कभी-कभी हमसे चूक हो जाती है, जाने अनजाने में हम अपनी तारीख पेशी पर पहुंचने में असमर्थ हो जाते हैं, तो ऐसी स्थिति में न्यायालय वारंट कर देता है, एनबीडब्ल्यू यानी कि नॉन बेलेबल वारंट। तो अब हम बात करते हैं कि वारंट हो जाने के बाद क्या जेल जाना ही पड़ेगा या फिर कोई और विकल्प है। अगर हम बात करें कि वारंट होने के बाद अब अभियुक्त के पास क्या रास्ता बचता है, उसको रिलीफ कैसे मिल सकती है, कि वास्तव में उसको जेल जाना पड़ेगा या फिर बाहर से ही कोई विकल्प हो सकता है, तो उसको हम कहते हैं वारंट रिकॉल। लेकिन यहाँ पर आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि वारंट रिकॉल आपका अधिकार नहीं है, यह एक तरीके की दया याचिका है, जैसे कि बेल। बेल भी आपका अधिकार नहीं है, bail is a mercy petition, यह एक दया याचिका है। यदि वास्तव में न्यायालय को यह लगता है कि आप निर्दोष हैं, बेगुनाह हैं, तो आपको दौरान मुकदमा विचारण आपको बेल पर रिहा कर दिया जाता है और यह न्यायालय के विवेक पर निर्भर करता है कि आपको बेल पर रिहा किया जाए अथवा नहीं। यदि आप न्यायालय द्वारा नियत तिथियों पर पहुंचने में असमर्थ रहते हैं तो ऐसी स्थिति में न्यायालय आपका वारंट कर देता है। लेकिन अपने अधिवक्ता के माध्यम से जब वारंट रिकॉल का प्रार्थना पत्र आप संबंधित न्यायालय में प्रस्तुत करते हैं और वहां पर रिक्वेस्ट करते हैं और अपने कारण बताते हैं कि किस कारणवश आप, अ, नियत तिथि पर समय से उपस्थित नहीं रह पाए, तो न्यायालय इसका अवलोकन करेगा। अवलोकन करने के बाद यदि न्यायालय को लगता है कि आपने वास्तव में जानबूझकर ऐसी गलती नहीं की है, जानबूझकर आप अनुपस्थित नहीं रहे हैं, तो न्यायालय आपका वारंट रिकॉल कर देगा और पहले की तरह ही आप फिर से नियत तिथियों पर आना शुरू कर देंगे।
तो आशा करता हूं कि आप वारंट रिकॉल समझ गए होंगे कि वारंट रिकॉल ये आपका अधिकार नहीं है, बल्कि यह एक दया याचिका है। न्यायालय के ऊपर निर्भर करता है कि आपका वारंट रिकॉल करता है अथवा नहीं। यदि आपके मन में कोई क्वेश्चन उत्पन्न हो रहा हो तो आप किसी भी वीडियो पर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपना सवाल पूछ सकते हैं, या कानून से रिलेटेड किसी भी टॉपिक पर कोई वीडियो पाना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बता सकते हैं। विनम्रता के साथ धन्यवाद। मैं आपका मित्र Pradeep Gaur advocate, YouTube channel Pradeep legal help से। जो मित्र फोन कॉल के जरिए पर्सनली हमसे विधिक परामर्श लेना चाहते हैं, उनके लिए हमने डिस्क्रिप्शन में अपना कॉन्टैक्ट नंबर दे दिया है, वहां से आप हमसे समय ले सकते हैं।